सब्सक्राइब करें Fully4world यूट्यूब चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और यहाँ पर आज की इस वीडियो में आपके सामने outdoor unit सिंपल मौजूद है, यानी कि नॉन इन्वर्टर, जिसको मैंने काफ़ी ओपन किया हुआ है। इसकी मुकम्मल बॉडी जो है वो ओपन कर रखी है और यहाँ पर इसमें सेंटर में एक जो प्लेट है वो भी आप देख सकते हैं मैंने ओपन कर रखी है। ऐसा क्यों, ये हम देखते हैं, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर जो है इस एसी में sound vibration की प्रॉब्लम है, तो वो कैसे सोल्व होगी। मतलब शोर, एक एक्स्ट्रा शोर आ रहा था, ऐसे लग रहा था कि compressor चल तो रहा है, सिस्टम कूलिंग भी कर रहा है, लेकिन compressor में कोई प्रॉब्लम है, शायद कुछ ऐसी आवाज़ आ रही थी साथ vibration की, ठीक है। तो मैंने कहा शायद बॉडी की होगी। बॉडी को जब चेक किया, हिला कर ऊपर थोड़ा वेट रख कर, वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। और फिर जब इसको अभी ओपन किया, ओपन करने के बाद इसकी ये सेंटर वाली प्लेट मैंने कहा शायद लूज़ हो, वो चेक कर ली, वो भी बिल्कुल ठीक थी। आ, कहीं से यानी कि सिस्टम में फ़ैन मोटर भी लूज़ नहीं थी जिसकी वजह से vibrate हो। आ, तो मैंने ओवरऑल compressor के यहाँ से आकर बोल्ट चेक कर लिए, जो कि नीचे नट बोल्ट लगे हुए हैं तीनों, ठीक है। ये प्लेट भी ओपन की तो दूसरा वाला तीसरा भी यहाँ पर होता है बैक साइड पर, वो भी देखा तो ये भी बिल्कुल ठीक थे। जब मैंने इसको खुद थोड़ा सा हाथ से हिलाया तो मुझे इतना फील नहीं हुआ कि ये, लेकिन फिर इसको जब जैसे ही ओपन करके हमने रन किया तो इसमें वैसे ही vibrate आना शुरू हो गई। लेकिन देखते, क्योंकि हमारे सामने चल रहा था, तो देखने के साथ ही मुझे पता चल गया कि इसमें क्या प्रॉब्लम बन रही है। और ऐसे केस मैंने पहले एक दो देखे भी हैं जो क्लियर किए थे। इसमें प्रॉब्लम ये बन रही थी कि इसमें ये जो पाइप्स हैं, ठीक है, ये जो पाइप्स हैं, और इसका एक तो आपको बताऊंगा कि ये इस तरह से शेप बनाने का मकसद क्या होता है, यानी कि ये डिस्चार्ज निकला इस तरह से यू लेकर फिर उधर जाएगा, और ये सक्शन को इस तरह ये डिज़ाइन बनाना है या क्यों कंपनी ऐसा करती है, ये भी जानेंगे। खैर, जब मैंने इसको देखा तो अभी मैं इसको साइड पर कर चुका हूँ। ये जो पाइप है इस पाइप के साथ सही क्लोज जुड़ा हुआ था, तो जैसे compressor चला तो ये आपस में यानी कि ऐसे हिलना शुरू हो गया। इसकी साउंड की आवाज़ जो है बाहर आ रही थी, तो ऐसा लग रहा था कि शायद अंदर vibrate हो रहा है, साउंड की आवाज़ आ रही थी, ठीक है। इसकी ये बहुत टाइट आपस में जुड़ा हुआ था, तो जब चलता था तो compressor थोड़ा जो नॉर्मल vibrate होता है उसके लिए नीचे रबड़्स लगा दी जाती है, नॉर्मल vibrate हो तो बॉडी के साथ टकरा ना हो इसका, तो साउंड ना पैदा हो ज़्यादा, तो इसलिए ये compressor के नीचे रबड़्स रखी जाती हैं। लेकिन यहाँ पर जब दोनों पाइप्स को मैंने देखा आपस में टकरा रहे, तो इस तरह से बहुत ज़ोर से यानी कि ये रगड़ना शुरू हो गया आपस में, ठीक है। तो अभी मैंने फॉल्ट तो, तो क्लियर कर लिया है। फॉल्ट इसका ये था, मैं आपको दिखाता हूँ, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर करता हूँ। अभी इसमें पहले गैस स्टोर मैंने कर ली हुई है, ठीक है। ये एसी उतरा हुआ है। अभी आप इसको देखेंगे इसका सोल्यूशन जो है वो क्या है। अभी इसमें गैस लीकेज नहीं हुई, ठीक है। इसमें क्योंकि पाइप आप देख सकते हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, कोई ऑयल किसी दोनों पर नहीं आया। इस पर ज़रा डस्ट है, ये ज़रा वैसे ही फ्रेश है। इसको मैंने ओपन किया थोड़ा सा, ठीक है। अब नीचे वाले साइड पर दिखाऊंगा तो ये जी अभी वहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा रगड़ कर इसके साथ, यानी कि ये रगड़ कर जितनी देर भी चलता रहा ऐसी। ये अच्छा हुआ कि हमने पहले ही फोल्ड को ट्रेस कर लिया। अब हम इसको थोड़ा सा साइड पर ही रखेंगे। ये लीकेज भी हो जाना था किसी वक्त में आके, आहिस्ता आहिस्ता चलने के बाद ये लीकेज भी हो जाना था। जो मैंने केस देखे हैं वो ऐसे मैंने लीकेज वाले ही देखे हैं। काफ़ी अरसे के बाद गौर ना करने की वजह से टेक्नीशियन ने भी नहीं देखा कभी, और जो जिनका एसी है उन्होंने भी नहीं कभी बताया। तो कुछ अरसे के बाद काफ़ी अरसा ये आपस में टकराते रहे, रगड़ कर यहाँ से गैस लीकेज हो जाती है, ठीक है। एकदम से नहीं, आहिस्ता आहिस्ता बारीक लीकेज से आहिस्ता आहिस्ता बड़ी लीकेज हो जाती है। लेकिन यहाँ पर खैर लीकेज तो नहीं, लेकिन लीकेज के चांसेस हमें नज़र आ रहे हैं कि जो आहिस्ता आहिस्ता बन जाने थे, ठीक है। तो बहुत ही आसानी के साथ हमने इस फोल्ड को अभी पकड़ लिया है। इसको अब मैं थोड़ा सा इससे पीछे ही रखूँगा, पीछे मीन्स कि इससे कम से कम इतना गैप तो हो। ये देखें अभी इसमें इतना गैप तो है दोनों पाइपों में कि ये अगर चलते भी हैं तो आपस में टकराएंगे नहीं, ठीक है, ये दूर ही रहेंगे। पहले बिल्कुल साथ लगा हुआ था तो प्रॉब्लम थी। अब इसको मैं यहाँ से ज़हन में आ रहा होगा एक सवाल कि इसको हम ब्रेजिंग भी कर सकते हैं एक्स्ट्रा इसके ऊपर हल्की हल्की सी, ताकि ये इन फ्यूचर ना हो, लेकिन नहीं कर सकते क्योंकि इसमें ऑलरेडी गैस मौजूद है। अगर मैं करूँगा तो पाइप हीट होगा तो इसमें ब्लास्ट हो सकता है, तो कोई भी एक्सीडेंट हो सकता है, मतलब गैस मेरे ऊपर पड़ सकती है, या अगर आग भी लग सकती है गैस को, जो आजकल आ रही हैं इन्वर्टर एसी में गैसेस, तो कुछ भी हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। तो इसके अलावा फिर हम क्या करें, इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। अगर इन फ्यूचर कभी इसमें कहीं लीकेज आती है जिसकी वजह से गैस सारी निकालनी पड़ती है, तब हम इसको भी ज़रा ब्रेजिंग कर लेंगे बस। तो इसलिए इसका हल यहीं तक है। आई होप कि आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी, लेकिन इस चीज़ को छोटी सी वीडियो है लेकिन information काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको जब भी वाइब्रेशन का फॉल्ट आए तो आपने क्या क्या चीज़ें चेक करनी है, यहाँ पर मैं ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। जब भी वाइब्रेशन का फॉल्ट है, मोस्टली क्या होता है, ओल्ड एसी में ज़्यादातर ये मसला आता है, compressor की जो रबर्ट्स हैं वो बैठ गई होती हैं, एक साइड से बैठ बैठ जाती है ज़्यादा, दूसरी साइड से भी ठीक होती है, तो compressor एक साइड पर थोड़ा नीचे हो जाता है, तो वो जब चलता है तो वो ज़्यादा vibrate करता है, या फिर सारी रबर्स जो है बिल्कुल नीचे हो जाती हैं, तो ये compressor बेस के साथ लगना शुरू हो जाता है। उस दौरान आपको क्या करना है, compressor को ओपन करना है, एक पीछे दो है और एक इस तरफ है, ये तीन नट बोल्ट ओपन करेंगे, compressor निकालेंगे, रबर्स निकाल कर न्यू डालकर compressor वापस फिट कर देंगे। तो उस दौरान ये उसका सोल्यूशन है।
ठीक है। और नंबर टू पर ये मैंने बताया आपको कि इसकी पाइप्स आपस में लग रहे हो सकते हैं, ये पाइप compressor के साथ टच हो तब भी वाइब्रेशन ज़्यादा होगी, ठीक है। और फिर इसमें कोई स्क्रू लूज़ हो, ये जो सेंटर वाली प्लेट है, ठीक है, ये लगाई इसलिए जाती है कि इसकी जो हीट है बहुत ज़्यादा होती है compressor की, ये हीट एक्स्ट्रा हीट उधर ना जाए, अपने कंडेंसर को ओवर हीट ना करे, ठीक है। तो उसका कोई स्क्रू लूज़ हो तब भी वाइब्रेशन, शोर, आवाज़, साउंड आ सकता है। अब हमारी मेन फ़ैन बॉडी का अगर कोई स्क्रू लूज़ है, सही से फिटिंग नहीं हुआ, तब भी इशू बन सकता है। इसके चार बोल्ट होते हैं, स्क्रू होते हैं फ़ैन मोटर के, उनमें से कोई एक ढीला है, दो यानी कि एक से दो ढीले हैं और एक दो टाइट हैं बहुत ज़्यादा। तो मैक्सिमम जो चारों हैं उन चारों को एक जितना इक्वल टाइट करना है, ये नहीं दो बहुत ज़्यादा टाइट कर दिए, दो नॉर्मल, तब भी vibrate हो सकती है। एक जैसा आपने इसको चारों को आपने सही से टाइट कर देना है तो फिर ये vibrate नहीं करेगा। मतलब इसमें ये चीज़ होती है कि बहुत ओवर टाइट आपने नहीं करना। जहाँ पर जाकर आपकी जो भी चीज़ है, फ़ैन है, वो उसकी बेस के साथ स्क्रू टाइट करते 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 मिल गई, बस हल्का सा आपने टाइट कर देना है। इसी तरह दूसरा स्क्रू, तीसरा स्क्रू, ये नहीं कि वो टाइट हो गया तो फुल टाइट ज़ोर लगाएं, ये कभी भी नहीं करना, इसको नहीं, कोई भी चीज़ हो ऐसा नहीं करना। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर नहीं आए तो Fully4world यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।